Hi friends, Ronit GS में आपका स्वागत है। मैं हूं रोहित और आज का टॉपिक है फ्रेंड्स top 25 Science questions, जो कि रेलवे और एनटीपीसी के और ग्रुप डी और एसएससी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण और सेलेक्टेड क्वेश्चन है फ्रेंड्स। और मैं अच्छे लेवल्स के क्वेश्चंस लिया हूं फ्रेंड्स। आप इस क्वेश्चंस को देखने के बाद आप आराम से 25 क्वेश्चंस जो आएंगे एग्जाम में प्रश्न इस टॉपिक से फ्रेंड्स साइंस से, तो आप आराम से कर पाएंगे और इसको डिटेल में डिस्कस करूंगा। एक और रिक्वेस्ट है आपसे फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पदार्थ के परमाणु का सिद्धांत किसने दिया? तो पदार्थ के परमाणु का सिद्धांत दिया है फ्रेंड्स, ये दिए हैं जॉन डाल्टन ने। किसने दिए? जॉन डाल्टन ने पदार्थ के परमाणु का सिद्धांत। ये आप देख लें फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये भी। चुंबकीय प्रेरण क्षेत्र यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की एसआई यूनिट क्या है? तो इसकी जो एसआई यूनिट है फ्रेंड्स ये है टेस्ला। टेस्ला इसकी एसआई यूनिट है चुंबकीय प्रेरण क्षेत्र की। और एक और आपसे पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, ये टेस्ला ना देकर आपको वेबर पर मीटर स्क्वायर दिया रहेगा, तो आप इसमें टिक लगा कर आएंगे। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? टेस्ला नहीं तो वेबर पर मीटर स्क्वायर, ये दोनों में से कोई एक होगा फ्रेंड्स। अगला प्रश्न देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक यानी कि आइसोटोप्स होते हैं? तो हाइड्रोजन के जो समस्थानिक होते हैं फ्रेंड्स वो होते हैं तीन समस्थानिक होते हैं हाइड्रोजन के। कितने होते हैं? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका तीन सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन के जो तीन आइसोटोप्स हैं, जो तीन समस्थानिक हैं फ्रेंड्स, वो कौन कौन है? तो वो है फ्रेंड्स ड्यूटेरियम, प्रोटियम और ट्रिटियम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी। तो हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक थे फ्रेंड्स? थ्री थे और ये तीनों रहे ड्यूटेरियम, प्रोटियम और ट्रिटियम। तो इनमें से सही, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मनुष्य के सुनने की क्षमता कितनी होती है, यानी कि कितने हर्ट्ज से कितने हर्ट्ज तक मनुष्य सुन सकता है, कितनी आवृत्ति को? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक मनुष्य के सुनने की क्षमता होती है। और हर्ट्ज किसकी मात्रक है फ्रेंड्स? हर्ट्ज, तो ये आवृत्ति का एसआई मात्रक है हर्ट्ज, जो कि एक वैज्ञानिक थे हेनरिक हर्ट्ज, उनके नाम पर ये हर्ट्ज पड़ा था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, सोना तथा चांदी का परमाणु क्रमांक क्रमशः कितना है? तो सोना और चांदी, सोना को हम क्या चीज़ से डिनोट करते हैं फ्रेंड्स? ए यू से, और चांदी को ए जी से हम डिनोट करते हैं। तो क्रमशः ये दोनों का परमाणु संख्या कितना है फ्रेंड्स? तो सोना का है फ्रेंड्स 79 और चांदी का है 47। तो ये आपको ध्यान में रखना है। सोना का कितना है 79 और चांदी का कितना है 47। ये एग्जाम में पूछा जाता है फ्रेंड्स बार बार, आप इसे ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा नोबेल गैस कहलाता है? तो नोबेल गैस को हम कहते हैं फ्रेंड्स अक्रिय गैस भी कहते हैं नोबेल गैस को, अक्रिय गैस, या फिर हम निष्क्रिय गैस भी कहते हैं इसे, और इसे नोबेल गैस भी कहते हैं। तो नोबेल गैस कौन कौन सा है फ्रेंड्स? यह है जेनॉन, क्रिप्टॉन, रेडॉन और इनमें से सभी। और सारे, बहुत सारे नोबेल गैस हैं फ्रेंड्स जिसको मैं मेंशन नहीं किया हूँ, total seven eight noble gas हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मनुष्य के कान की, की तीन हड्डियां कौन कौन सी है? तो मनुष्य के कान की तीन हड्डियां हैं जो फ्रेंड्स, ये है स्टेपिस, मैलियस और इंकस। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी, इसका सही जवाब हो जाएगा। मनुष्य के कान की तीन हड्डियां होती है, स्टेपिस, मैलियस और इंकस। अगला प्रश्न देखते हैं, किसी तत्व की परमाणु क्रमांक, यानी कि परमाणु क्रमांक को हम जेड से डिनोट करते हैं फ्रेंड्स, तो परमाणु क्रमांक सत्रह है और परमाणु द्रव्यमान को हम एक्स से डिनोट करते हैं जो कि छत्तीस है। तब उस परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी? तो न्यूट्रॉन की संख्या पूछा है फ्रेंड्स, तो न्यूट्रॉन की संख्या निकालने के लिए हम परमाणु क्रमांक में बड़े यक्स में परमाणु क्रमांक में हम परमाणु द्रव्यमान की संख्या को यदि हम घटा देंगे तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये सॉरी फ्रेंड्स ये क्या है, बड़े यक्स में से हम जेड को घटा देंगे तो क्या निकल जाएगा हमारा, न्यूट्रॉन की संख्या निकल जाएगी। तो ये हम 36 में से हम 17 को घटा देंगे तो ये कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, आप ये इसका सही जवाब क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आप कमेंट में दे दीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है, किस यंत्र द्वारा रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है? तो रेडियो एक्टिविटी जो मापी जाती है फ्रेंड्स, ये मा, मापी जाती है गीगर मूलर काउंटर एक मीटर है फ्रेंड्स, उसके द्वारा रेडियो एक्टिविटी मापी जाती है। ये आपको ध्यान में रखने हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन छोटी आंत का भाग है? तो छोटी आंत का जो भाग है फ्रेंड्स ये है इनमें से सही, इनमें से सभी इसका सही जवाब हो जाएगा। तो छोटी आंत में तीन भाग होती है फ्रेंड्स, ग्रहणी, जेजुनम और इलियम। ये आप ध्यान में रखना होगा, ये आपको ग्रहणी, जेजुनम और इलियम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन बड़ी आंत का भाग है? तो बड़ी आंत का भाग जो है फ्रेंड्स ये है कोलन, सीकम और रेक्टम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी। तो ये तीनों जो है फ्रेंड्स ये है बड़ी आंत का भाग। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा परमाणु का भाग है? तो परमाणु में कौन कौन सा भाग होता है फ्रेंड्स? ये होता है बाहरी सर्कल में जो रोटेट करते रहता है ऑर्बिट में, ये होता है इलेक्ट्रॉन जिस पर कि निगेटिव चार्ज होता है। और जो नाभिक में होता है फ्रेंड्स ये होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। न्यूट्रॉन पे कौन सा चार्ज होता है? ये आवेशहीन होता है फ्रेंड्स, और प्रोटॉन पे प्लस चार्ज होती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी। अगला प्रश्न देखते हैं।
ऑक्सीकरण अभिक्रिया में क्या होता है? तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया में जो होता है फ्रेंड्स, ये होता है ऑक्सीजन का जुड़ना। यदि कोई भी अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ रहा है, ऐड हो रहा है, तो उसे हम ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अवकरण अभिक्रिया में क्या होता है? तो अवकरण अभिक्रिया में क्या होता है फ्रेंड्स, ऑक्सीजन का त्याग होता है और हाइड्रोजन का जुड़ना, ये दोनों प्रक्रिया उसमें होता है अवकरण में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी एवं सी दोनों, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, फोटोग्राफी में मुख्य रंग कौन-कौन से होते हैं? तो फोटोग्राफी में जो होता है फ्रेंड्स, ये होता है लाल, हरा और नीला, ये तीनों रंग मुख्यतः होते हैं फोटोग्राफी में फ्रेंड्स। इसे हम प्राथमिक रंग भी कहते हैं, प्राइमरी कलर भी कहते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, वाहन के पीछे देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग होता है? तो पीछे देखने के लिए हम फ्रेंड्स जो यूज करते हैं वो यूज करते हैं उत्तल दर्पण को, जो साइड मिरर के रूप में जो यूज होता है फ्रेंड्स, जो बाइक में और जो फोर व्हीलर में यूज होता है फ्रेंड्स, तो वो कौन सा दर्पण होता है? ये होता है उत्तल दर्पण। ये आपको ध्यान में रखना है, ये हमेशा पूछा जाता है क्वेश्चन। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाइड्रोलिक प्रेस में किस नियम का प्रयोग होता है? तो हाइड्रोलिक प्रेस में जो होता है फ्रेंड्स, ये होता है पास्कल के नियम का प्रयोग होता है, यानी कि जो पास्कल जो दाब का नियम है फ्रेंड्स, ये सब का प्रयोग होता है। तो किसका हाइड्रोलिक प्रेस में उपयोग होता है? पास्कल का नियम, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नर और मादा युग्मक के संयोजन को क्या कहते हैं? तो जब नर और मादा जो युग्मक बनाते हैं फ्रेंड्स, मेल और फीमेल, तो उसके युग्मक को हम बोलते हैं निषेचन। क्या कहते हैं? निषेचन इसे कहते हैं, नर और मादा युग्मक के संयोजन को। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक लिंगी पुष्प का उदाहरण है? तो एक लिंगी पुष्प का जो उदाहरण है फ्रेंड्स, ये है मक्का, इसका सही जवाब हो जाएगा। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? एक लिंगी पुष्प का मक्का, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विलुप्त हो रहे प्राणी को किस सूची में रखा जाता है? तो जो विलुप्त प्राय प्राणी है फ्रेंड्स, जैसे कि बाघ विलुप्त हो रहे हैं, गिद्ध विलुप्त हो रहे हैं, तो उसको हम किस सूची में रखते हैं? तो एक होती है रेड डाटा बुक जो होती है फ्रेंड्स, रेड डाटा सूची में हम इसको रखते हैं विलुप्त हो रहे प्राणी को। ये आपको ध्यान में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, शरीर में किस जगह विटामिन ए का भंडारण होता है, यानी किस जगह विटामिन ए संचित होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा फ्रेंड्स लीवर में। लीवर में विटामिन ए का संचयन होता है, यानी कि भंडारण होता है, ये आपको ध्यान में रखने हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है, यानी इमरजेंसी हार्मोन किसे कहा जाता है या फिर इमरजेंसी ग्लैंड किसे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा एड्रीनालिन को हम इमरजेंसी ग्लैंड कहते हैं। और आपको कमेंट में बताना है फ्रेंड्स कि इनमें से कौन सा मेल हार्मोन है, मेल हार्मोन कौन सा है इनमें से। अगला प्रश्न देखते हैं, फोटोग्राफी कैमरा में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो फोटोग्राफी कैमरा में भी उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। और जो हमारी आँख है फ्रेंड्स, तो आँख हमारी किस लेंस की भांति पर काम करती है? तो उसका भी सही जवाब उत्तल लेंस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मनुष्य के भोजन का पाचन का आरंभ कहाँ से होता है? तो मनुष्य के भोजन का पाचन का आरंभ जो होता है फ्रेंड्स, ये होता है मुख गुहा से शुरू होता है। तो मैंने इस वीडियो में top 25 क्वेश्चन साइंस के करवा दिया हूँ फ्रेंड्स। उम्मीद है कि आपको ये मेरा वीडियो और ये मेरा सेशन अच्छा लगा होगा। और यदि आप चैनल पर नए होंगे फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मैं इसी तरह का साइंस और करंट अफेयर्स का वीडियो हमेशा डालते रहता हूँ और बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चंस लाता हूँ फ्रेंड्स। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।